Welcome to study channel, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर। बात करेंगे CTET 2022 के आंसर की को आप कैसे मिलाएंगे, कैसे आप अपने नंबर चेक करेंगे, कितने आपके नंबर बन रहे हैं, चैलेंज करना चाहिए या नहीं, और रिजल्ट आपका कब आ रहा है, सारी चीज़ें बताई जाएंगी बिल्कुल डिटेल में। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, आप यहाँ पर आएंगे वेबसाइट पर जब सीटेट के, तो आपको यहाँ पर एरो दिखेगा, एरो पर क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे इस वाले सेक्शन में जहां पर है प्रोविजनल आंसर की CTET paper one paper two December 2022। तो दोनों पेपर की आंसर की एक साथ जारी की गई है। क्लिक करेंगे और यहां पर क्लिक करके आंसर की डाउनलोड कर लेंगे। अब यहाँ पर हमारी आंसर की डाउनलोड हो गई। सीटेट दिसंबर 2022 की प्रोविजनल आंसर की है, क्योंकि अभी इस पर सीबीएसई ऑब्जेक्शन ले रहा है। ऑब्जेक्शन लेने के बाद फाइनल आंसर की और रिजल्ट जारी होगा। और इसमें आपका पेपर वन पेपर टू दोनों के आंसर कीज़ हैं, यानी कि अलग अलग नहीं है। आपको देखना होगा कि आपका एग्ज़ाम किस डेट को हुआ था और किस शिफ्ट में हुआ था, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। पहला दिन जो एग्ज़ाम हुआ था वो था 28 दिसंबर 2022। अब 28 दिसंबर को मॉर्निंग शिफ्ट में जिनकी परीक्षा हुई है वो अपनी आंसर की यहाँ से देख सकते हैं। जैसे कि सीडीपी के पहले क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन सही था, दूसरे क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन, तीसरे क्वेश्चन का पहला ऑप्शन, इस तरीके से आपको मिलाना है। ठीक है, P1 यानी कि पेपर वन आप इसे समझिए, यानी कि पहला सब्जेक्ट। फिर एक से लेकर तीस तक आपका हो गया सीडीपी। इसके बाद P2 start हो जाएगा मैथ्स। इकतीस से लेकर साठ तक यहाँ पर हम आएंगे तो मैथ्स हो जाएगा, और फिर P3 हो जाएगा आपका EVS। अब यहाँ के बाद आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा कि आपका लैंग्वेज वन में क्या सेलेक्ट था, आपने इंग्लिश हल किया था या हिंदी हल किया था। यदि आपने लैंग्वेज वन यानी इक्यानवे से लेकर 120 तक हिंदी सॉल्व किया था तो आप यहाँ पर इंग्लिश वाले ऑप्शंस को मैच नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर इक्यानवे से 120 पहले अंग्रेजी दिया गया है। तो ये चीज़ आप समझते रहिएगा। यदि आपने लैंग्वेज वन यानी इक्यानवे से लेकर 120 तक हिंदी हल किया है तो आप इस वाले पार्ट को थोड़ा सा स्किप करेंगे, P4 में जहां इंग्लिश है। और आप यहां पर देखेंगे दोस्तों 121 से लेकर फिर से इंग्लिश स्टार्ट हो गया P5, यानी कि यदि आपका लैंग्वेज वन में हिंदी था, लैंग्वेज टू में अंग्रेजी था, तो अब आप 121 से लेकर 150 तक अपना अंग्रेजी मैच करेंगे। तो इक्यानवे से 120 तक हिंदी कहाँ है, तो उसके लिए आप आएंगे यहाँ पर आगे, जब 150 ख़त्म हो जाएगा तो 91 पर फिर से आपको हिंदी P4 में देखने को मिल जाएगा, तो आप अपना हिंदी यहाँ से मैच कर लेंगे। कहने का मतलब ये है कि आप इक्यानवे से लेकर 120 तक हिंदी हल किए हैं या अंग्रेजी हल किए हैं, बस यही आपको ध्यान रखना है और उसको आपको मैच कर लेना है। फिर 121 से लेकर 150 तक आपने क्या हल किया था ये आप देखेंगे और उसके अकॉर्डिंग अपने आंसर्स को यहाँ से मिलाएंगे।
ये जो आंसर की है ये मास्टर आंसर की है, डेट वाइज और शिफ्ट वाइज। जैसे कि 28 दिसंबर का ये मॉर्निंग का शिफ्ट है, आगे बढ़ेंगे तो ये लैंग्वेज वाला आंसर की है 28 दिसंबर का ही मॉर्निंग शिफ्ट का, फिर 28 दिसंबर की इवनिंग शिफ्ट का यहाँ पर आंसर किया गया। तो इस तरीके से आपने जिस डेट को एग्ज़ाम दिया था उस डेट का और उस शिफ्ट का आंसर की आप इस वाले पीडीएफ से मिलाएंगे। अब आपने किस क्वेश्चन का क्या आंसर दिया था वो आपको कैसे पता चलेगा, क्योंकि एग्ज़ाम तो ऑनलाइन हुआ था, तो आपकी रिस्पॉन्स की भी अपलोड कर दी गई है। इसके लिए आपको वेबसाइट पर आना होगा और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों लॉगिन करने का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर क्लिक करके लॉगिन हो सकते हैं या फिर आप वेबसाइट पर आएंगे सबसे नीचे तो यहाँ पर भी आपको लॉगिन करने का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। क्लिक करेंगे, इस वाले पेज पर आएंगे, अपने डिटेल्स को फिल करेंगे, साइन इन करेंगे, आप लॉगिन हो जाएंगे। यदि आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ पर क्लिक करके अपने पासवर्ड को पा सकते हैं। एप्लीकेशन नंबर भूले हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, डिटेल्स को यहाँ पर डालेंगे और आपको आपका एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। आप यहाँ से अपने रिस्पॉन्स को डाउनलोड कर सकते हैं। जो मेन आपके रिस्पॉन्स हैं वो एक से लेकर नब्बे तक होगा, जो क्वेश्चन फिक्स हैं। उसके बाद लैंग्वेज वाला आपका इक्यानवे से लेकर 150 तक होगा। ये आपका पेपर वन का है, ये पेपर टू का है, दोनों का एक साथ डाउनलोड आप कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा रिस्पॉन्स की, जहां पर सभी क्वेश्चंस होंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू, आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, फिर उसके सभी ऑप्शन होंगे और आपने कौन सा ऑप्शन इसका लगाया था। जैसे कि क्वेश्चन नंबर टू का यहाँ पर गिवन आंसर है थ्री, तो अब आपको पता चल गया कि आपने क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन थ्री लगाया था। अब आप जाएंगे मेन आंसर की में और देख लेंगे कि दूसरे क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन सही है। यदि वहाँ पर थ्री है यानी कि आपका एक नंबर यहाँ पर मिला और तीन के अलावा कुछ और है तो आपको नंबर नहीं मिला। तो ये तरीका है आंसर की को मिलाने का। अब आप कमेंट करके बताइए कि आपके टोटल कितने नंबर बन रहे हैं। फिर से आते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर और बात करते हैं आंसर की चैलेंज को लेकर। यहाँ पर नोटिस है, क्लिक करते हैं, देख सकते हैं आज का डेट है 14 फरवरी, वैलेंटाइंस डे के दिन आपकी आंसर की जारी की गई है, रिस्पॉन्स की जारी किया गया है। और ये नोटिस आप देखेंगे, बताया गया है कि 28 दिसंबर 2022 से लेकर 7 फरवरी 2023 के बीच में CTET December 2022 का एग्ज़ाम कराया गया था ऑनलाइन मोड में। यदि कोई स्टूडेंट दिए गए आंसर की से सेटिस्फाइड नहीं है तो वो चैलेंज कर सकता है। ध्यान रखने वाली चीज़ यहाँ पर यह है कि ये क्वेश्चन को चैलेंज करने के लिए सीबीएसई आपसे एक हज़ार रुपये लेगा।
काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फ़ी रखी जाती है सीबीएसई के द्वारा, ताकि लोग हर क्वेश्चन पर फालतू में ऑब्जेक्शन ना करें। यदि आप 100% श्योर हैं किसी ऑप्शन को लेकर तभी आप ऑब्जेक्शन करें। 14 फरवरी से लेकर 17 फरवरी दोपहर 12 बजे तक आप चैलेंज कर सकते हैं। आपने जो चैलेंज किया होगा क्वेश्चन वो एक्सपर्ट्स के पास जाएगा, वो उसको चेक करेंगे और यदि वो पाते हैं कि क्वेश्चन में मिस्टेक था तो आपका जो चैलेंज का फ़ी लिया गया है 1000 वो आपको रिफंड कर दिया जाएगा। और यदि आपके चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं किया सीबीएसई ने तो कोई भी रिफंड नहीं होगा और आगे आप कोई भी क्लेम भी नहीं कर सकते, कोई फर्दर कम्युनिकेशन नहीं होगा एक बार जब फाइनल आंसर की और रिजल्ट सीबीएसई जारी कर देगा। तो ये चीज़ दोस्तों यहाँ पर बताई गई है, आपको ध्यान रखना है। यदि आप 100% श्योर हैं तभी ऑब्जेक्शन करें, अपने दोस्तों से अपने टीचर से एक बार डिस्कस कर लें। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि यदि आपने किसी क्वेश्चन का ऑब्जेक्शन नहीं किया, किसी और ने ऑब्जेक्शन किया था, उसमें बदलाव हुआ तो उसका लाभ आपको भी मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपने चैलेंज नहीं किया और वो क्वेश्चन का आंसर गलत था तो आपको उसका नंबर नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है। नंबर मिलता है तो सबको मिलता है, लेकिन ज़रूरी है कि किसी न किसी ने चैलेंज कर दिया हो। यदि किसी क्वेश्चन में आपको लगता है हंड्रेड परसेंट गलती है ही है तो दो चार फ्रेंड इकट्ठा होकर कुछ कुछ पैसे लगाकर चैलेंज कर सकते हैं, नंबर बढ़ेगा तो सबका बढ़ेगा। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जो आप पेमेंट करेंगे एक हज़ार एक क्वेश्चन के लिए, तो यदि आपका चैलेंज एक्सेप्ट होता है तो फ़ी का जो रिफ़ंड है वो उसी अकाउंट में वापस जाएगा जिससे आपने पेमेंट किया है। तो किसी साइबर कैफ़े वाले के अकाउंट से आप पेमेंट ना करें, अपना खुद का करें ताकि वो पैसा आपको वापस मिल सके। बाकी सीबीएसई अपने आंसर की में ज़्यादा कुछ बदलाव करता नहीं है। ये यूपी टेट या अन्य राज्यों के टेट जैसा नहीं है कि दो दो चार चार क्वेश्चन पाँच पाँच क्वेश्चन बदल जाएंगे। एक से दो बहुत ही मुश्किल से होता है यदि बहुत ज़्यादा आपके पास ऑथेंटिक प्रूफ हुआ, क्योंकि सीबीएसई के स्टेट में आपको पता है कि पेडागोजिकल क्वेश्चंस ज़्यादा आते हैं, इसमें बदलाव की गुंजाइश काफ़ी कम रहती है। बात करें रिजल्ट आपका कब तक आ रहा है, तो आंसर की काफ़ी जल्दी सीबीएसई ने जारी कर दिया। 17-18 फरवरी के आसपास मैंने बताया था आपको कि आंसर की आ जाएगा या उसके पहले आ जाएगा। काफ़ी पहले 14 फरवरी को ही आंसर की आ गया। सीबीएसई ने अपने ऑफिशियल नोटिफिकेशन बताया है कि हम रिजल्ट फरवरी एंड में जारी कर देंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ऑफिशियली बताया गया है कि एंड ऑफ फरवरी में रिज़ल्ट जारी होने वाला है। तो फरवरी लास्ट तक आपका रिज़ल्ट आना ही आना है, उसके पहले ही रिज़ल्ट आ जाएगा, क्योंकि सीबीएसई जो कहता है उससे पहले ही वो कर देते हैं। पिछली बार हालांकि ज़रूर लेट हुआ था, लेकिन पिछली बार वाली कंडीशन इस बार नहीं होगी, क्योंकि पिछली बार पहली बार ऑनलाइन एग्जाम हुआ था जिसकी वजह से समस्याएं हुई थी। इस बार काफ़ी चीज़ें स्मूथ हो रही हैं और रिज़ल्ट आपका फरवरी लास्ट वीक तक या उसके पहले ही आ जाना है। तो ये रहा दोस्तों आज की वीडियो में सभी महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.